Hello everyone, welcome to Geeta fashion boutique. आज की वीडियो में हम ब्लाउज़ का बैक नेक डिज़ाइन शेयर करेंगे। इसके लिए हमने ब्लाउज़ को कट कर लिया है, लंबाई इसकी तेरह इंच रखी है, चेस्ट साइज़ का हमने नौ लिया है। इसके गले का डिज़ाइन हम बोट नेक के साथ तैयार करेंगे। तो उसके लिए हम सबसे पहले बोट नेक को कट कर लेंगे। ये हमने बुकरम ले लिया है, जिसकी चौड़ाई हमने बारह इंच रखी है, लंबाई इसकी हमने पाँच इंच रखी है। अब इसको हम डबल में फोल्ड कर लेंगे। ये हमने फोल्ड कर लिया है। अब हम बोट नेक की मार्किंग करेंगे। तो नॉर्मली हम बोट नेक की चौड़ाई जो है वो पाँच इंच रखते हैं, तो उस पर हम निशान लगा लेंगे। इसे हम नीचे लगा लेंगे निशान। और इसकी जो गहराई रखते हैं वो चार इंच पे रखते हैं, निशान लगा लेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे। फिर हम कॉर्नर से दो इंच पे एक निशान और लगाएंगे, लाइन खींच देंगे ऐसे, और हम गोल शेप देंगे इसको इस तरह से लाइन को टच करते हुए। और ये हमारी बोट नेक की मार्किंग हो गई है। अब इसको हम कट कर लेंगे। ये देखिए हमने कट कर लिया है, ये शेप आ गया हमारा। अब हम इसको एक कपड़े पे चिपका लेंगे प्रेस से। इस तरह से हम रख के इसको चिपका लिया है और साइड से हमने एक्स्ट्रा कपड़े को थोड़ा थोड़ा छोड़ते हुए कट कर लिया है। अब इसको इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे। हमने फोल्ड कर लिया है। अब हम ब्लाउज लेंगे। अब इसके ऊपर हम इसको सेंटर से मिलाते हुए रखेंगे। ब्लाउज को हमने सीधा रखा है, उसके ऊपर गले को हमने उल्टा करके रखा है। इसको पिन के साथ हम सेट कर लेंगे जिससे ये इधर उधर भागे ना। अब हम किनारे किनारे सिलाई लगा लेंगे जिस शेप में हमारा गला है। सिलाई लग चुकी है। अब इन पिनों को निकाल के हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे थोड़ा थोड़ा छोड़ते हुए। और इसमें छोटे छोटे कट लगा लेंगे जिससे आसानी से ये फोल्ड हो जाए। अब इसको हम पीछे की तरफ इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद अच्छे से इसको प्रेस से हम बिठा लेंगे। देखिए हमारा गला बन के रेडी हो चुका है। अब हम डिज़ाइन बनाने के लिए इसके सेंटर में एक मार्क करेंगे। इसके लिए हम सीधी लाइन खींच लेंगे इस तरह से और डिज़ाइन बनाएंगे। तो उसके लिए हमने ये बुकरम लिया है, इसको हमने डबल में फोल्ड कर लिया है इस तरह से। और फोल्ड साइड से हम दो इंच पे मार्क करेंगे इस तरह से और सीधी लाइन खींच लेंगे। फिर एक निशान ऊपर को थोड़ा छोड़ते हुए लगाएंगे, फिर उससे नीचे हम तीन इंच पे एक निशान लगाएंगे। अब हम यहाँ पे हार्ट शेप ड्रॉ कर लेंगे इस निशान से मिलाते हुए।
ये हमारा हार्ट शेप ड्रॉ हो चुका है। अब एक लाइन हम इससे बाहर की तरफ और खींचेंगे इस तरह से इसी शेप में और इसको कट कर लेंगे। ये हमारा कट हो चुका है। अब ऐसा ही एक शेप हमें और बनाना है, बस साइज़ का थोड़ा छोटा रखना है। तो उसके लिए हम फोल्डेड बुकरम पे इस तरह से हम इसको रख लेंगे और इसके अंदर हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे इसी तरह से। फिर हम इसके अंदर एक लाइन और ड्रॉ करेंगे ऐसे। अब इसको कट कर लेंगे। ये साइज़ में हमारा उससे थोड़ा छोटा रहेगा। देखिए दोनों हमारे कट के रेडी हो चुके हैं। अब इसे हम कपड़े पे इस तरह से चिपका लेंगे प्रेस से। देखिए हम चिपका लिए हैं। अब इसको हम कट कर लेंगे एक्स्ट्रा कपड़े को थोड़ा थोड़ा छोड़ते हुए इस शेप में। दोनों को हमें कट कर लेना है। अब हम इसमें छोटे छोटे कट लगा देंगे। इसी तरह से हमें दूसरे वाले पे भी लगा देने हैं। फिर हम यहाँ पे फेविकोल लगाएंगे बुकरम के ऊपर इस तरह से और कपड़े को हम इस पे चिपका देंगे फोल्ड करके इस तरह से चिपकाते हुए लाएंगे और ऐसे ही हमें दोनों पे चिपका लेना है अच्छे से। ये देखिए ये हमारे बनके रेडी हो चुके हैं। अब हम इसकी डिज़ाइन बनाएंगे तो इसको हम सेंटर में जो लाइन खींची थी उससे मिलाते हुए रखेंगे इस तरह से। इसके जस्ट नीचे इसको रख देंगे, दोनों को सेंटर में मिलाते हुए इस तरह से रखेंगे और इनको हम पिन से सेट कर लेंगे जिससे इधर उधर भागे ना। अब हम इनके बीच में सिलाई लगा देंगे जिस शेप में हमने ये कटिंग की है उसी शेप में बिल्कुल किनारे से लगानी है। ध्यान रखें बुकरम के ऊपर ना जाए, बिल्कुल किनारे किनारे रहे। आराम से फिनिशिंग के साथ लगानी है घुमा घुमा के इस तरह से। ये हमारी इस पे सिलाई लग चुकी है। इसी तरह से हम नीचे वाले पे भी लगा लेंगे।
सिलाई लग के रेडी हो चुकी है। अब पिन को निकालने के बाद में हम थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ते हुए इसको कट कर लेंगे एक्स्ट्रा कपड़े को इस तरह से। दोनों में कट कर लेंगे। अभी कट होने के बाद हम छोटे छोटे कट लगा लेंगे इनके बीच। ध्यान रखें सिलाई ना कटे। इसी तरह इसमें भी लगा लेंगे। अब कट लगाने के बाद अच्छे से हम इसको सीधा कर लेंगे और पीछे की तरफ़ फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करके प्रेस से अच्छे से हम बिठा देंगे इसको। ये देखिए इस तरह से हमें बिठा के बिल्कुल तैयार कर लेने हैं। अब हमें डिज़ाइन बनाने के लिए इस तरह से हम एक लेस को ले लेंगे। मोती वाली लेस ले ली है मैंने। इसको हम गले पे भी लगाएँगे इस तरह से। तो सबसे पहले हम इसमें छोटे छोटे कट लगा लेंगे, जिससे कि आसानी से ये लग जाए। हम इसको सिल लेंगे इस तरह से लगाते हुए। अब इसी तरह से हम जो हमने हार्ट शेप की ये कटिंग की है, डिज़ाइन बनाई है, इसके अंदर भी लगा देंगे। इसमें लगाने में थोड़ा सा दिक्कत होगी, बस धीरे धीरे लगाएँगे तो आराम से लग जाएगी। इसी तरह से हमें दोनों डिज़ाइन को तैयार कर लेना है। देखिए दोनों डिज़ाइन हमने बना के रेडी कर ली हैं। अब आगे हम डिज़ाइन बनाने के लिए सेंटर में एक लाइन इस तरह से तिरछे में खींचेंगे। इसी तरह से सेम इस साइड में भी हम खींचेंगे और एक हम गोल्डन कलर की लेस लेंगे, जिसको इस तरह से हमें लगा देनी है इसमें। लेस लग चुकी है हमारी। अब हमें नीचे से फोल्ड करने के लिए एक पट्टी को अटैच करना है इसमें। तो सबसे पहले हम पट्टी को कट कर लेंगे और नीचे से इस तरह से हम अटैच करेंगे उसमें। फिर एक प्रेस स्टिच लगाएँगे, पीछे एक तरफ़ फोल्ड करते हुए इसको फिनिशिंग देंगे।
ये देखिए हमारा ब्लाउज़ का बैक नेक डिज़ाइन बन के रेडी हो चुका है। ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कर लें। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye everyone.